अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर टू का लेसन नंबर फोर पढ़ने जा रहे हैं जो कि है qualities of good literature for children. अब ये देखने की बात है कि हमारे पास बहुत सी कहानियाँ अवेलेबल होती हैं बच्चों के लिए जो हम बच्चों को इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं, पढ़ के सुना सकते हैं, उन्हें मोटिवेट कर सकते हैं कि वो उसे पढ़ें। लेकिन ऐसा क्या चीज़ें हैं जिसको हम देखें और ये जानें कि ये कहानी एक अच्छी क्वालिटी की कहानी है और हमें ये अपने बच्चों को ज़रूर इंट्रोड्यूस करवानी चाहिए क्लासरूम में ताकि उसको पढ़ें और इससे वो तमाम ऑब्जेक्टिव हासिल कर लें जो कि लिटरेचर पढ़ने से हासिल करने चाहिए। जितनी कहानी सिंपल होती है स्पेशली यंग बच्चों के लिए, उतनी कहानी कंपेलिंग और इंटरेस्टिंग होती है उनके लिए। अब सिंपल कहानी लिखना बिल्कुल भी सिंपल काम नहीं है, इट्स अ वेरी डिफ़िकल्ट काम। डेफिनेटली जो ऑथर्स और राइटर्स सिंपल कहानियाँ लिख रहे होते हैं वो बहुत ही डिलीजेंट होते हैं, बहुत हार्ड वर्क होते हैं और बहुत हार्ड वर्क और मुख्तलिफ ड्राफ्ट बनाने के बाद एक सिंपल कॉम्पोजिट कहानी तक पहुँचते हैं। सो, एक अच्छी कहानी बिलखसूस छोटे बच्चों के लिए, चाहे वो दो साल से लेकर आठ साल तक के बच्चे हैं, वो वो कहानी होती है जिसमें कम से कम कॉम्प्लिकेशन मौजूद हों। सो बच्चों की कहानी के अंदर इंपॉर्टेंट चीज़ जो अगली आती है वो ये आती है कि उसके अंदर ऐसे थीम्स मौजूद हों जो कि बच्चों की फीलिंग्स को, बच्चों की ज़िंदगी को, बच्चों की सोच को रिफ्लेक्ट कर सकते हों। आ, हमारे पास जितनी भी कहानियाँ आती हैं उनमें कहीं ना कहीं हम ये देखते हैं कि उनके कुछ स्पेसिफिक थीम होते हैं। मिसाल के तौर पे कि हमारा जो हीरो है उस कहानी का वो किसी एडवेंचर पे जा रहा है और उसके सामने जो मुश्किलात आ रही हैं वो उनको देख के भागता नहीं है, वो स्टैंड बाय करता है और उनको फेस करता है। आ, हम इस किस्म के वर्च्यूज़ सिखाते हैं कहानियों के अंदर कि कौन से अच्छे वर्च्यू हैं। जब एक कहानी ख़त्म होती है, जब एक टास्क ख़त्म हो जाता है तो कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसे वो हीरो सीख के वहाँ से निकलता है और वही हम बच्चों को कन्वे करना चाहते हैं। कहानियों के अंदर और जो हमारी इंपॉर्टेंट चीज़ें मौजूद होती हैं वो ये होती हैं कि कौन सी वैसी एबिलिटीज़ हैं जो हम कुछ काम करके हमारे अंदर डेवलप होती हैं और कैसे वो दूसरों को बेनिफिट देती हैं। सो, जब बच्चे कहानियाँ पढ़ते हैं और अच्छी कहानियाँ पढ़ते हैं तो वो ना सिर्फ लिटरेट होते हैं, उनकी इमेजिनेशन शार्प होती है, वो कहानियाँ उनके दिमाग में चलती है और वो उन करेक्टर से इमोशनली अटैच होते हैं। उन्हें इस दुनिया के बारे में पता चलता है, वो लोगों से एम्पथी करना सीखते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो उसके अंदर क्या आती है लैंग्वेज डेवलपमेंट से रिलेटेड, कि वो अच्छे जुमले, अच्छे अल्फाज, अच्छे स्ट्रक्चर ऑफ सेंटेंसेस जो हैं वो सीखते हैं। सो, इसलिए एक किताब की क्वालिटी को चेक करना ज़रूरी है। अब जो अच्छी क्वालिटीज़ की बुक्स होती हैं बच्चों की, उसके अंदर सबसे पहली चीज़ आती है a young protagonist with a child related problem. जो आपका मेन हीरो होता है या जो करेक्टर होता है, जो वो कहानी को फ्लो कर रहा होता है, जो कहानी के अंदर चल रहा होता है, वो ऐसा ही होना चाहिए जो उस बच्चे की उम्र से मैच होता हो और बच्चा उसको देख के इमेजिन करे कि ये करेक्टर करेक्टर नहीं है, ये करेक्टर मैं हूँ, कहीं ना कहीं वो उससे कनेक्ट कर सके।
डेफिनेटली uh, ये एक ऐसा कंसर्न है uh, जो कि हमें हर कहानी में नहीं मिलता। Uh, कुछ कहानियाँ बच्चों की ऐसी होती हैं जिसमें कैरेक्टर बड़ी उम्र के होते हैं, जैसे सिंड्रेला, लेकिन कुछ ना कुछ उसके अंदर ऐसा ज़रूर होना चाहिए कि जो कहानी में बॉदर हो रहा है बच्चे उसके लिए वो इम्पॉर्टेंट हो, बच्चे भी उसी तरीके से उसको महसूस करें। तो that's the first indicator of a quality literature. Second one is that a straightforward story line जिसके अंदर कम से कम लीनियर स्ट्रक्चर मौजूद हो और उसके अंदर स्मॉल स्पेसेस मौजूद हों, जिसका मतलब ये है कि कहानी कॉम्प्लिकेटेड ना हो, छोटे बच्चों के लिए मल्टीपल प्लॉट्स ना हो, कहानी के अंदर मल्टीपल इवेंट्स ना हो और एक सिंपल स्ट्रक्चर हो, सिंपल जुमले हों जिससे कहानी को फ़ौरन उन बच्चों को समझने में मदद मिल सके। सिंपल सीक्वेंसेस हों और वो एक ही सिचुएशन, एक ही जो आपकी प्लॉट है उसके अंदर वो कहानी ख़त्म हो जाए। छोटे बच्चों के लिए ऐसी कहानियाँ बहुत ही बेहतरीन कहानियाँ होती हैं जिसको वो समझ पाते हैं। टिपिकली हमारे पास जो प्रॉब्लम्स आ रही होती हैं कहानियों के अंदर, या क्लाइमैक्स आ रहा होता है या कोई कॉन्फ्लिक्ट आ रहा होता है, उस कॉन्फ्लिक्ट को छोटे बच्चों की कहानियों में बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं होना चाहिए जिसको समझने के लिए बार बार पिछले सफ़ों में जाके पढ़ना पड़े कि ये इवेंट क्यों हुआ, पीछे क्या लिखा हुआ था। तो कहानी should be very simple, very straightforward. जितनी आप बच्चे की उम्र बढ़ती चली जाती है, ऑथर को उतनी फ्रीडम ऑफ चॉइस मिलती है, वर्ड्स की भी, वोकैबुलरी की भी, और डिफरेंट प्लॉट्स भी और डिफरेंट इवेंट्स भी वो डाल सकता है, कहानी को मज़ीद कॉम्प्लिकेटेड भी कर सकता है। लैंग्वेज, अच्छी जो स्टोरीज़ हैं उनके अंदर क्वालिटी लैंग्वेज इस्तेमाल होती है, विविड वर्ड्स इस्तेमाल होते हैं जिनके कंक्रीट मीनिंग होते हैं और उनके अंदर बहुत ही मुश्किल किस्म के अल्फाज नहीं होते जो बच्चों को बिल्कुल समझ ही ना आए, या ऐसे मुख्तलिफ और मुश्किल किस्म के सेंटेंस स्ट्रक्चर्स नहीं होते जिनको समझना या पिछली कहानी प्लॉट के साथ मैच करना मुश्किल हो जाए। सो, हमारे पास बहुत छोटे बच्चों की जो कहानियों की किताबें उनके अंदर ज़्यादातर पिक्चर्स होती हैं और पिक्चर्स के नाम होते हैं। जैसे जैसे बच्चे की उम्र बढ़ती जाती है, इलस्ट्रेशन और जो कंटेंट है या टेक्स्ट है वो बराबर का होता चला जाता है और वर्ड्स की चॉइसेस भी बढ़ती जाती हैं और डिस्क्रिप्शन भी बढ़ती जाती हैं। जो ऑथर होते हैं उसमें डायलॉग इंटरव्यू करते हैं, डिफरेंट कैरेक्टर्स के दरमियान गुफ्तो शनीद हो रही होती है जो बच्चों को मोटिवेट करती है उनकी डिस्कशन को समझने को और उसमें अपना व्यू जो है लाने को या उसे एग्री या डिसएग्री करने के लिए। जो भी हमारे पास कैरेक्टर्स मौजूद होते हैं, बुनियादी तौर पे हमारा जो मेन मकसद होता है वो ये होता है कि हमने वर्ड्स को पढ़ के ये समझना है कि ये कैरेक्टर कर क्या रहा है, ना कि हमने वर्ड्स की कॉम्प्लेक्सिटी को समझने के लिए डिक्शनरी खोलनी है। तो वर्ड्स का मेन मकसद क्या होता है, ये बताना कि इस कैरेक्टर में क्या एक्शन करने जा रहा है या ये कैसा महसूस कर रहा है। सो ये वो क्वालिटीज़ हैं जो कि अच्छी बच्चों की किताबों के अंदर मौजूद होनी चाहिए।